Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे receipt voucher में कैसे हम TDS की entry करेंगे होगा क्या कि जो अगली party होगी जिससे हमें payment प्राफ्थ होगा वही हमारा जो payment है वो government को card करके TDS card करके और वहाँ submit कर देगी और बाकी का हमें दे देगी तो उसकी entry हम अपने यहां कैसे करेंगे वो देखेंगे तो सबसे पहले चलते हैं कहां accounting voucher में सबसे पहले हम GST देख लेते हैं इसमें हम GST भी लगाएंगे तो देख लेते हैं कि GST enable है या नहीं और TDS को off कर देना है यानि on नहीं रखना है ठीक है क्यों क्योंकि हम यहां पर TDS नहीं काट रहा है इस वज़ा से हमें इसे on नहीं रखना है इस feature को F11 key press कीजिए और यहां से आजाई यह statutory and taxation पर यहां पर GST enable कर लिजे यह हमने y press कर दिया है और यहां पर आ करके set alter GST details तो यह दिखे यहां पर 99% की इसाफ से मने GST लगा भी दिया है enterprise करेंगे enterprise करेंगे और यहां से आ करके यह जो है न enabled tax directed at source इसको आपको नो रखना है और set alter TDS details इसको भी no रखना है ठीक है और control ए फ्रेस करके accept करा लेना है इतना काम कर लेने के बाद कहा आना है आपको आपको आना है accounting voucher पर आप जानते हैं कि हमको entry कहा करनी है sales voucher में करनी है तो sales voucher में पहले हम entry करेंगे ठीक है हम वो services बेचेंगे ठीक है तो अब यहां पर हम क्या करते हैं कि सबसे पहली entry हमें पास करनी है तो इसके लिए हम लेजर कर लेते हैं तो यहां देखिए मैंने laser बना रखे है कौन-कौन से laser बनाया है दिखा देता हूँ एक ABC company है ठीक है यह ABC company का laser कुछ इस तरह से बनाया इस इस संड़ी income होगी ठीक है तो advertisement अगर हम हमको मिलेगा कराने के लिए तो वह हमारी indirect income होगी न तो यह हमने advertisement का एक laser बना लिया है यह देख सकते हैं आप और interface करके इसको accept करा लिया है ठीक है अब advertisement का laser बनाने के बाद फिर यहाँ पर और भी देख सकते हैं आप कि यहाँ पर हम bank का एक laser बना रखा है हमने बी-ो-बी bank यह नि बैंक को बड़ोधा का एक laser बना रखा है अब चलिए देख लेते हैं कि इसकी entry हम कैसे pass करेंगे इस तरह की entry हमें pass कैसे करनी है यही देखेंगे तो चलिए आ जाते हैं कहाँ पर accounting voucher में और सबसे पहले में कहाँ चलना है affiliate प्रेस करके sales voucher में चलना है तो यह आगे sales प्रेस किया तो यहां पर नेम आफ आइटम यहां आने लगा हमें आइटम नहीं चाहिए अल्ट आई फिट से प्रेस कर दीजिए यहां particular आने लगेगा और आपका काम असान हो जाएगा आप यहां पर आपको देना है बेच रहा है जैसे advertisement है ठीक है तो यह advertisement का हमने लगा दिया अब advertisement के रूप में कितने रुपे आप यहां पर 80,000 रुपे माली जीए अब यहां पर हमें लगाना है cgst और नीचे लगाना है sgst तो यह भी हमने लगा दिया है 18% के हिसाब से यह एड़ेस्ट करेगा इसको और इसको accept करा लीजिए accept कराने के बाद अब हमें कहां चलना है receipt voucher में तो receipt voucher में जाने के लिए apps express कीजिए और यहां पर इसको यह single entry mode है double entry mode में लेने के लिए यहां से single entry mode को पहले off कर देते हैं और double entry mode को चालू करने के लिए debit create option चालू कर देते हैं Ctrl A press कर लेते हैं आप यह Double Entry Board में आ गया Enter press कर लेता हूँ, यहाँ पर आ रहा है Credit, Credit किसे करेंगे इतना कलेन पर थोड़ा बाहर आते हैं, आपको एक चीज और दिखा देता हूँ Legers में, एक TDS का भी Leger हमने बनाया है, यहाँ पर देख सकते हैं आप यह TDS वाला laser यहाँ पर हमने बनाया है यहाँ पर T press करता हूँ TDS on advertisement के देख सकते हैं और इसे loan advance के group में, under में हमने डाल देना है ठीक है, यह बात आपको ध्यान रखनी है और Ctrl A press करके accept करा लेना है, तो यह भी laser एक आपको create करना है, चलिए, वापिस आजाते हैं वही पर, पर जो laser हमने सबसे पहले बनाया था ABC Company उसको लगा दिया, ठीक है खुल मिला करके, जो भी 80,000 रुपए receive हो रहे है यही था यह हमने receive किया, enterprise किया अब यहाँ पर जब आएंगे तो यहाँ हमको amount डालना नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पूरा amount डे डाला है, जो tedious cut लिया गया है, other party के द्वारा वो हमने हटा दिया यहाँ से, ठीक है अब क्या करना है आपको, और इसे हमने loan and advance डाला है, अब यह दिखिए 5000 रुपए जो हमने काटे थे, वो यहाँ पर automatically आ रहे है और अब इसको आप करा लिजे, accept